हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ CSIR ASO और ASO वाला जो एग्ज़ाम है उसके लिए बुक लिस्ट क्या क्या रहेगी, ठीक है। चाहे आप UPSC बैकग्राउंड से आते हो या SSC बैकग्राउंड से आते हो, दोनों ही लोगों के लिए मैंने एक बुक लिस्ट बनाई है, ठीक। अच्छा, जो लोग ऐसे लोग जो इन दोनों में से किसी बैकग्राउंड से नहीं आते वो SSC बैकग्राउंड वाले जो मैं सोर्सेस बता रहा हूँ उसको ही फॉलो करेंगे, ठीक है। तो वैसे ज़्यादातर लोग आप दोनों इन दोनों में से किसी एक बैकग्राउंड से आते ही होंगे, तो आपको ये वीडियो एंड तक देखना चाहिए, ठीक है। And those of you who are not Hindi speakers, okay, I have a special information for you. You English subtitles are available in the video, so you can turn on the English subtitles as well, okay. तो ये थी नॉन हिंदी स्पीकर्स के लिए एक बात। और जो लोग चैनल पे नए हैं वो वीडियो को पॉज करके मेरे बारे में पढ़ सकते हैं। ये सारे मेरे एक्सपीरियंसेस यहाँ पे लिखे हुए हैं, इस इन्हीं एक्सपीरियंसेस का इस्तेमाल करते हुए मैं आपको इन सोर्सेज के बारे में बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले ये बात ध्यान रख लो कि ये जो है ये परफेक्ट सोर्सेस नहीं है, और क्योंकि हमारे पास समय कम है इसीलिए हमें प्रैक्टिकल सोर्सेज की तरफ जाना चाहिए, और इसीलिए मैंने प्रैक्टिकलिटी को फोकस किया। अगर मैं चाहता कि परफेक्ट सोर्सेज दूं तो आप, मैं आपको बहुत सारे परफेक्ट सोर्सेज दे सकता था, लेकिन समय भी होना चाहिए हमें उन सोर्सेज को अच्छे से पढ़ के उनको रिवाइज भी करने का, इसीलिए ये परफेक्ट सोर्सेस नहीं है बट प्रैक्टिकल सोर्सेज ज़रूर है, ठीक है। दूसरी बात यह कि किसी को आइडिया नहीं है कि लेवल क्या रहेगा क्वेश्चंस का, इसीलिए आपको होप करना है कि बेस्ट मतलब बहुत ईजी टाइप के क्वेश्चंस आ जाए, जैसे PYQs में आए थे। लेकिन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो ऑलमोस्ट 10 साल पुराना है, तो हम ये एक्सपेक्ट अगर करते हैं कि वैसे ही क्वेश्चन आएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो हमें होप तो करना चाहिए, लेकिन प्रिपेयर करना चाहिए कि क्वेश्चन का लेवल थोड़ा अप किया जाएगा, ठीक। तो हमें वर्स्ट केस की तैयारी करनी है और उस हिसाब से मैंने सोर्सेज को कंपाइल किया है, ठीक है। मेन हमारा फंडा ये है कि हमें सोर्सेस जो है वो लिमिटेड रखने हैं और ढेर सारा रिवीजन करना है, ठीक है। किसी भी एग्जाम को, कॉम्पिटेटिव एग्जाम को निकालने का मेन जो एक बेसिक कोर प्रिंसिपल होता है वो यही होता है। अभी तक आप, I am sure आप सबको इसमें कोई क्लैरिटी की कमी नहीं होगी, ठीक। बाकी डिटेल स्ट्रैटेजी, इन सोर्सेज को कैसे इस्तेमाल करना है उस पर अगर आप लोग बोलोगे तो मैं फ्यूचर में बात करूंगा। फिलहाल मैं सिर्फ आपसे सोर्सेज को शेयर कर देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले है प्रैक्टिस के लिए आपको क्या करना है। तो प्रैक्टिस के लिए आप एक Ghatnachakra का इस्तेमाल करोगे, ठीक है। थ्रू आउट द वीडियो मैं इसे जीसी शॉर्ट में लिखूंगा, ठीक है। जीसी मतलब Ghatnachakra, ठीक। आपके पास अगर हार्ड कॉपी है बहुत अच्छी बात है, अगर हार्ड कॉपी नहीं है तो आपको सॉफ्ट कॉपी अलग अलग टेलीग्राम चैनल्स पे इधर उधर मिलती रहती है, ठीक। तो वहां से आप इसका पीडीएफ भी ले सकते हो। सब्जेक्ट वाइज अलग अलग Ghatnachakra आती है। अगर जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूं, Ghatnachakra बेसिकली जो आपके स्टेट पीसीएस और यूपीएससी के जितने एग्जाम्स हुए हैं उन सारे के जो है चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज कंपाइलेशंस को बोलते हैं, ठीक है। तो Ghatnachakra आती है, आपको ये जरूर फॉलो करनी चाहिए, इससे बहुत आपको हेल्प होगा। तो आपका कोर सोर्स यही होना चाहिए प्रैक्टिस के लिए। साथ में आप टेस्ट बुक का भी इस्तेमाल कर सकते हो, जिसमें आपको टेस्ट मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं, सेक्शनल टेस्ट होंगे, चैप्टर टेस्ट, सारी चीजें होती है, ठीक है। टेस्ट बुक इस्तेमाल कर सकते हो या कोई भी और अगर आप टेस्ट सीरीज ले रहे हो उस पर भरोसा दिखा रहे हो तो इसको भी आपको इस्तेमाल करना चाहिए। टेस्ट बुक इसलिए अच्छा है क्योंकि ये थोड़ा अफोर्डेबल रहता है, एक पास आप लोगे तो साल भर आपको उसका एक्सेस रहेगा। साथ ही दूसरे जो एग्जाम है एसएससी वाले, रेलवे वाले, बैंकिंग वाले, स्टेट पीएससी वाले, इवन यूपीएससी के भी, उनके भी आपको क्वेश्चंस वगैरह वहाँ पे मिलते रहते हैं। तो क्वेश्चंस जो है आपको मॉक टेस्ट वगैरह की कोई कमी नहीं होती, तो एक तरह से काफी ज्यादा अफोर्डेबल पड़ता है, ठीक है। बहुत प्रैक्टिकल अच्छा सोर्स है ये टेस्ट बुक, ठीक है। तो टेस्ट बुक अगर लेना चाहते हो तो ले सकते हो, हमारा कूपन कोड क्लस्टर इस्तेमाल कर लेना, इससे आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी एक सेल चल रही है तो अभी लेने का बहुत अच्छा मौका है, हालांकि फ्यूचर में भी अलग अलग इसमें सेल्स आते रहती हैं, ठीक है। तो आप पास ले सकते हो, या तो तीन सौ चौदह वाला या तो फोर फोर्टी नाइन वाला, ठीक है। यहाँ पे प्रो लिखा हुआ है, प्रो का मतलब है कि सारे एग्जाम्स के पीवाईक्यूज भी आपको वहां पे मिलेंगे और पास में पीवाईक्यूज नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो यही दोनों चीजें थी, इनमें से कोई भी आप एक बाय कर सकते हो। बाय करते समय कूपन कोड क्लस्टर लगा लेना, ठीक। और देखो प्राइस उतना भी ज्यादा नहीं है, मैं तो बोलूंगा कोई भी इजीली अफोर्ड कर सकता है, ठीक है। और क्योंकि दूसरे एग्जाम्स में भी आपको हेल्प मिलेगी तो मेरी मानो तो ले ही लो, बाकी आपकी मर्जी, अगर आप कोई और टेस्ट सीरीज भी फॉलो करना चाहते हो it's up to you, but this is my recommendation for you, ठीक। चलिए अब स्टार्ट करते हैं कि टॉपिक वाइज मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले जो हिस्ट्री है जिसमें आपके एंशिएंट, मिडिएवल, मॉडर्न सारे कवर होता है, ठीक। बस वर्ल्ड हिस्ट्री का एलिमेंट नहीं है यहाँ पे। तो इसमें एंशिएंट के लिए सबसे पहले आप जो आपके यूपीएससी वाले नोट्स अगर आपने कुछ बनाए थे जो बहुत शॉर्ट हैं तो यूपीएससी वाले बंदे उनको फॉलो कर सकते हो, और एसएससी वाले लोग लूसेंट को फॉलो करेंगे इसके अंदर, ठीक। लेकिन अगर आपके पास यूपीएससी वाले आप एस्पिरेंट हो लेकिन एंशिएंट के आपके बहुत बल्कि नोट्स हैं, देखो एंशिएंट वो वाली जो एनसीईआरटीज आप लोग पढ़ते हो यहाँ पे उतना नहीं चलेगा क्योंकि वो बहुत ज्यादा डेप्थ में चला जाता है, उस तरह के सवाल यहाँ पे डिमांड उसका नहीं है। तो वो अगर आपके पास कोई बहुत छोटा नोट्स है एंशिएंट का यूपीएससी वाले तभी, अदरवाइज यूपीएससी वाले हो या नॉर्मल एसएससी वाले हो आपको लूसेंट ही फॉलो करना चाहिए, ठीक है। लूसेंट एक नॉर्मल जो आपकी लूसेंट वाली किताब आती है उसको आपको फॉलो करना चाहिए, ठीक है। तो एसएससी वालों के लिए लूसेंट और यूपीएससी वालों के लिए आप अपने नोट्स को फॉलो करो। अगर आपके पास हैं, आपके कोचिंग ने दिए हैं या कहीं से आपके पास छोटे नोट्स हैं, मतलब सौ पेज के अंदर अंदर, पचास पेज के अंदर अंदर एंशिएंट का आपके पास कोई नोट्स है तो उसको फॉलो करो, अदरवाइज आपको लूसेंट फॉलो करना चाहिए यूपीएससी वाले होते हुए भी, ठीक है। मीडिएवल में भी सेम चीज है, यूपीएससी वाले नोट्स को फॉलो करो अगर आपने कोई छोटे नोट्स बनाए हैं तो, अदरवाइज आपको भी लूसेंट पढ़नी चाहिए और एसएससी वालों को भी लूसेंट ही पढ़नी चाहिए, ठीक है। अब कैसे पढ़ना है, कितने डिटेल्स में, क्या छोड़ना है, क्या पकड़ना है, वो मैं आपके आगे वाले आने वाले जो वीडियोस हैं उसमें बात कर लूंगा, ठीक। मॉडर्न में यूपीएससी वाले जो बंदे हैं वो स्पेक्ट्रम फॉलो करेंगे, लूसेंट जो एसएससी वाले बंदे हैं वो फॉलो करेंगे, ठीक है। जिसने भी स्पेक्ट्रम अभी तक नहीं पढ़ी है वैसे लोग स्पेक्ट्रम के पीछे ना भागे, भले आप यूपीएससी एस्पिरेंट हो लेकिन अगर आपने अभी तक स्पेक्ट्रम या आपने एसएससी का मॉडर्न सॉरी यूपीएससी का मॉडर्न हिस्ट्री का कोई एलिमेंट अभी तक नहीं पढ़ा है तो आपको भी लूसेंट ही फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये रहेगा आपका मॉडर्न। बाकी आपका जो बैकबोन होगा वो Ghatnachakra होगा, तो Ghatnachakra को यहाँ से फॉलो करना है। बैकबोन जो है वो यही है, ठीक है। ये सब तो एक तरह से समझ लो कि आपका स्टार्टर्स है, बट मेन कोर्स आपका Ghatnachakra होने वाला है, ठीक। नेक्स्ट एलिमेंट जो है आपका constitution of India, polity, governance और सोशल जस्टिस वाला जो एलिमेंट है, इसमें जो यूपीएससी वाले बंदे हैं वो लक्ष्मीकांत को फॉलो करेंगे, स्ट्रेट एंड सिंपल। इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चंस आपका कवरेज हो जाने वाला है। बाकी जो बच गए, जो एसएससी वाले एस्पिरेंट है जिन्होंने लक्ष्मीकांत कभी नहीं पढ़ा, वो लूसेंट की तरफ जा सकते हैं, ठीक। उसके साथ में जो रिमेनिंग टॉपिक्स है उनको आपको गूगल करना है, ठीक है। पॉलिटी और इंडिया, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ये तो आपका कवर हो जाएगा, गवर्नेंस का भी एक एस्पेक्ट खत्म हो जाएगा, लेकिन सोशल जस्टिस नहीं होएगा। तो सोशल जस्टिस वाले कुछ टॉपिक्स को आपको गूगल करना है। मैंने जैसा कि आपको बोला आइडियल सोर्सेज की तरफ नहीं, आपको प्रैक्टिकल सोर्सेज की तरफ मैं ले जा रहा हूँ, ठीक। साथ में आपको Ghatnachakra और टेस्ट बुक में आपके जो टेस्ट आप दोगे उनको भी अच्छे से फॉलो करना है, ठीक।
करंट अफेयर्स की बात करें, करंट जो है वो या तो आप यूपीएससी वाले हो तो अपनी मंथली मैगजीन अगर आपने कवर की है अभी तक ठीक ठाक एलिमेंट तो उसको फॉलो करो, अदरवाइज आपको स्पीडी के करंट अफेयर्स की मैगजीन फॉलो करनी चाहिए। एसएससी वालों के लिए भी वही, देखो ये स्लैश के बाद जो राइट साइड में होगा वो हमेशा एसएससी वालों के लिए होता है। तो स्पीडी के करंट अफेयर्स की मैगजीन एक अच्छी सोर्स है। हालांकि इसको टॉपिक वाइज फॉलो करोगे, पूरा नहीं पढ़ना है, जो जो टॉपिक्स आपके सिलेबस में है उनको करके जाओगे, ठीक है। और यूपीएससी वाले जो है वो अपनी मंथली मैगजीन को फॉलो कर सकते हैं, उनको कुछ अलग से करने की जरूरत नहीं है, ठीक। इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन की बात करें, जो यूपीएससी वाले हैं वो क्या करेंगे, न्यूज़पेपर जो आप पढ़ रहे हो न्यूज़पेपर अच्छे से पढ़ो, खासकर एडिटोरियल, उससे वोकैब आपका अच्छा कवर होगा। मैं वोकैब की आपको बता रहा हूँ, वोकैबुलरी में आपका जा, आ जाता है क्या, इडियम फ्रेजेस हो गया, आपके सिनोनिम्स एंटोनिम्स, ये सब चीजें होंगी। तो जो यूपीएससी वाले हैं वो न्यूज़पेपर को पढ़ेंगे और वोकैबुलरी बिल्डर बोल के एक ऐप आता है मगूश, ये पब्लिशर का नाम है, ठीक है। तो ये दोनों चीजों को आप कंबाइन करके यूज करोगे अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट हो। अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट नहीं हो, एसएससी वाले हो, तो जो ब्लैक बुक आप पहले से फॉलो कर रहे थे अपने वोकैबुलरी के लिए वही मोर देन इनफ है, ठीक है, और एक्स्ट्रा कुछ करने की जरूरत नहीं है। कॉम्प्रिहेंशन में अगर यूपीएससी वाले हो तो अपने न्यूज़पेपर के एडिटोरियल्स के साथ साथ सीसैट के पीवाईक्यूज कर लेना, ठीक है। सीसैट वाले जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे उनमें जो कॉम्प्रिहेंशन के सवाल होंगे वो कर लेना। जो एसएससी वाले बंदे हैं वो एसएससी के कॉम्प्रिहेंशन के पीवाईक्यूज करना, साथ में सीसैट के पीवाईक्यूज करना। पीवाईक्यू मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, अगर कोई नया एस्पिरेंट है तो मैं बता दूं पीवाईक्यू मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गया। तो ये आप कंबाइन करके एसएससी वालों के लिए ये वाली स्ट्रैटेजी है, आ, मतलब ये वाले सोर्सेस हैं, और यूपीएससी वालों के लिए दूसरे वाले, ठीक। ग्रामर में चाहे आप कहीं से भी बिलोंग करते हो, चाहे एसएससी हो या यूपीएससी हो, आपको सेलेक्टिवली ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स पढ़ने हैं अमन वशिष्ठ सर से। यूट्यूब में आपको फ्रीली इनके बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, इन्होंने अपने चैनल पे अपलोड किए हुए हैं, वहां से सेलेक्टिवली आपको पढ़ना है अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। साथ में टेक्स्ट बुक में जो आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस आएंगे, जो भी आपके मॉक टेस्ट में होंगे या फिर जो भी आपके सेक्शनल टेस्ट में होंगे, वहां से आपको फॉलो करना है। ग्रामर को ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस से आपकी ग्रामर इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है। अब मैं बार बार टेक्स्ट बुक बोल रहा हूँ तो ऐसा नहीं है, टेक्स्ट बुक अगर आपने लिया तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज जो भी आप टेस्ट सीरीज फॉलो कर रहे हो उसको यहाँ पे फॉलो करना, ठीक है। टेक्स्ट बुक को रिप्लेस कर लेना अपनी टेस्ट सीरीज से, जिसको भी आप फॉलो कर रहे हो, ठीक। अब आते हैं रीजनिंग, ठीक है। रीजनिंग वाला जो सेक्शन है उसमें चाहे आप एसएससी वाले हो या यूपीएससी वाले हो, आपको सबसे पहले तो सीएसआईआर के जो पीवाईक्यूज हैं वो पूरे कर लेने हैं, ठीक। उसके साथ में सीसैट वाले पीवाईक्यू, सीसैट देखो एसएससी वाले लोगों को अगर नहीं पता होगा तो सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट जो पेपर टू होता है यूपीएससी का, ठीक है, उसको बोलते हैं, जो क्वालिफाइंग होता है उन लोगों के लिए। तो वहां से आपको रीजनिंग वाले सवाल लेके बनाने होंगे, ठीक है। साथ में टेक्स्ट बुक में जो क्वेश्चंस आते हैं उनको भी रिपीटेडली सॉल्व करोगे तो ये अच्छा सोर्स रहेगा, ठीक। मैथ्स के लिए आते हैं। मैथ्स में जो यूपीएससी एस्पिरेंट हैं वो क्या करेंगे, सीसैट के पीवाईक्यूज को सॉल्व करेंगे प्लस एसएससी के पीवाईक्यूज को सॉल्व करेंगे, ठीक है। जो एसएससी के लेकिन पीवाईक्यूज को जब आप सॉल्व करोगे तो जो बेसिक, जो ईजी और मीडियम लेवल के सवाल है वही बनाना। मेरे अनुसार आपको सीजीएल वाले, खासकर सीजीएल मेंस वाले जो क्वेश्चंस है उनको तो बिल्कुल ही छोड़ देना। एमटीएस, सीएचएसएल, स्टेन ये सब जो एग्जाम है स्टेनोग्राफर में तो आता नहीं है, एमटीएस सीएचएसएल वाले एग्जाम्स वाले जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है चैप्टर वाइज की आपकी कोई भी किताब किरण की एक आती है वो ले सकते हो। सारे वैसे जो सोर्सेस है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक भी लगा दूंगा, ठीक है, तो जाके प्राइस वगैरह चेक कर सकते हो, ठीक। वैसे ज़्यादातर मैं आपको उसका जरूरत तो नहीं पड़ेगा। तो ये यूपीएससी एस्पिरेंट अपने सी सैट के पीवाई, पीवाईक्यूज को पकड़ो और एसएससी के पीवाईक्यूज को पकड़ो। इतना अगर आप प्रैक्टिस करते हो और जो जो सवाल आपसे मिस होता है, जिस तरह के क्वेश्चंस आपको नहीं बनते, उस तरह के क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट्स आपको सीखने होंगे यूट्यूब में जाकर के या फिर अपने किसी दोस्त से, ठीक है। पेड कोर्सेज के चक्कर में मत फंसना, टाइम बहुत वेस्ट हो जाएगा, वो एक आइडियल सोर्स नहीं है, ठीक है, प्रैक्टिकल भी नहीं, आइडियल भी नहीं है। एसएससी एस्पिरेंट जो है वो अपना एसएससी का जो यूजुअल सोर्स आप कर रहे हो मैथ्स के लिए उतना करो, मोर देन इनफ है। यहाँ पे आपको बहुत हेवी एज है, ठीक है, तो आपको कोई खास टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अपना एसएससी वाला सोर्स से करो, बाकी थोड़े बहुत जो CSIR के पीवाईक्यूज हैं वो चाहो तो बना सकते हो, ठीक। जनरल साइंस में क्या करना, लूसेंट जो है आपका नॉर्मल लूसेंट बुक है। जनरल साइंस की जो अलग से एक लूसेंट की किताब आती है वो पढ़ने की जरूरत नहीं है, नॉर्मल लूसेंट और Ghatnachakra, ठीक है। एसएससी यूपीएससी दोनों एस्पिरेंट्स के लिए सेम है, दोनों लूसेंट को पहले पढ़ लो, अच्छे से बेसिक्स कर लो और साथ में Ghatnachakra को कर लो, मोर देन इनफ हो जाएगा। जनरल साइंस में आपको कोई खास प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। इकोनॉमी में आए तो इकोनॉमी में जो यूपीएससी वाले बंदे हैं वो अपने जो भी आप यूपीएससी का सोर्स पकड़ रहे हो उसी को पकड़ो। जो प्रीलिम्स के लिए आपने यूपीएससी का सोर्स अभी तक फाइनलाइज किया होगा वही मोर देन इनफ है। लेकिन जो नॉन यूपीएससी वाले हैं वो क्या करेंगे कि टॉपिक्स जो है आपके सिलेबस में CSIR के डिटेल्स में मेंशन है, उनको गूगल करो, उनको समझो, शॉर्ट शॉर्ट नोट्स बनाओ और समझने के लिए मृणाल के वीडियोस को आप रेफर कर सकते हो। ज्यादा फोकस समझने पे करना, ठीक है। यहाँ पे प्लेन क्वेश्चंस भी आएंगे लेकिन थोड़े से अंडरस्टैंडिंग वाले क्वेश्चंस भी होते हैं, तो आपको मृणाल के वीडियो से भी थोड़ी हेल्प लेनी चाहिए। भले ही वीडियो थोड़ा पुराना क्यों ना हो लेकिन अच्छे वीडियोज हैं, ठीक है। इनसे आप अगर आप पढ़ोगे, सिलेक्टिवली पढ़ोगे तो आपको बहुत चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। तो आपको यूपीएससी, नॉन यूपीएससी वालों को थोड़ा सा इसमें स्ट्रगल है, लेकिन आपको गूगल का सहारा लेना है। अगर लूसेंट वूसेंट पढ़ने चले गए या फिर कोई किताब उताब उठा ली ना, ठीक है, वो सब बड़ी बड़ी बुक्स आती हैं यूपीएससी वालों की, वो टू बी ऑनेस्ट वो लोग भी अच्छे से नहीं पढ़ते, ठीक है। मैंने भी उतनी वो सारी किताबें नहीं पढ़ी, मैंने दूसरे सोर्सेस पकड़े थे। तो इसीलिए आपको इनसे बचना है, यूपीएससी वाले सोर्सेस से आपको बचना है क्योंकि समय की कमी है, ठीक। अच्छा, इन्वायरमेंट, इकोलॉजी, बायोडाइवर्सिटी और क्लाइमेट चेंज, इसमें क्या है, यूपीएससी वालों के लिए जो आपका यूपीएससी वाला सोर्स है मोर देन इनफ है, उसको अच्छे से फॉलो करो पूरी श्रद्धा से। प्लस जो स्कीम है, ठीक है, इन्वायरमेंट रिलेटेड, बायोडाइवर्सिटी रिलेटेड या करंट अफेयर्स में जो स्कीम आ रही है क्लाइमेट चेंज वाली, वो सारे स्कीम्स को जो समिट वगैरह हुई हैं, ठीक है, जैसे अभी कॉप, कॉप वाला समिट हुआ है, तो इस तरह के जो समिट्स हैं, मीटिंग्स है, सेमिनार्स है, इस तरह की जो चीजें चल रही हैं न्यूज में, वो आप कर लोगे। जो नॉन यूपीएससी एस्पिरेंट्स है उनको क्या करना है, जो टॉपिक्स आपके दिए हुए सिलेबस में उनको गूगल कर लो, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, क्लाइमेट चेंज क्या होता है, नॉइस पॉल्यूशन, जो भी चीजें आपकी दी हुई है उनको गूगल करो और छोटे छोटे नोट्स बना लो। साथ में आपको भी इन्वायरमेंट रिलेटेड जो स्कीम्स है अपने करंट अफेयर्स सोर्स से वो आपको कर लेना है। साथ में स्कीम्स, समिट्स, ये सारी चीजें अपने करंट अफेयर्स सोर्स से उठा गई, यानी कि आपके लिए सोर्स क्या था, स्पीडी की मैगजीन, ठीक।
नेक्स्ट आते हैं एथिक्स एंड ह्यूमन इंटरफेस। देखो एथिक्स जो है इवन UPSC मेंस के लिए जो तैयारी करते हैं वो भी यही चीज करते हैं, तो इसीलिए ये फुल प्रूफ तरीका है। आपको टॉपिक्स को गूगल करना है और बहुत ही छोटे छोटे एमसीक्यू लेवल के नोट्स बनाने हैं, ठीक है, मेंस लेवल के नोट्स नहीं बनाने की हाथ से आंसर लिखना है, ठीक है। तो ये आपको गूगल करना है और शॉर्ट शॉर्ट आपको नोट्स आपके इसके लिए प्रिपेयर करना है, चाहे आप SSC वाले हो चाहे UPSC वाले हो, ठीक। नेक्स्ट आते हैं decision making and problem solving के लिए। इसके लिए क्या करोगे, टेक्स्ट बुक से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है। तो टेक्स्ट बुक से ज्यादा से ज्यादा आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, चाहे वो आपके टेस्ट सीरीज से हो या फिर आपके सेक्शनल टेस्ट हो, चैप्टर टेस्ट हो, वहां से ज्यादा से ज्यादा सवाल लगाओ। प्लस अदर सोर्सेज से भी अगर क्वेश्चंस आपको मिलते हैं, रिलेवेंट है, अच्छे हैं, तो प्रैक्टिस करो। यहाँ प्रैक्टिस से ही एक आपका माइंडसेट डेवलप होता है, वही चेक होता है। ये आपको कोई पढ़ा नहीं सकता, कोई समझा नहीं सकता, लेकिन किसी एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ क्वेश्चन में अगर आप बार बार फंस रहे हो, ठीक है, जैसे जॉब एप्लीकेशन वाला एक क्वेश्चन होता है उसमें लोग बार बार फंस जाते हैं, तो अगर ऐसे में आप फंस रहे हो तो उसका आप कॉन्सेप्ट देख सकते हो, ठीक है, अप्रोच आप समझ सकते हो उसका यूट्यूब से, अदरवाइज आप फंसोगे नहीं। इसमें ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो, अपने आप एप्टीट्यूड डेवलप हो जाएगा, ठीक। तो टेक्स्ट बुक, हाँ टेक्स्ट बुक से आप प्रैक्टिस कर लो और दूसरे कोई भी जो सोर्सेस आपको रेलेवेंट मिलते हैं, टेलीग्राम पे बहुत सारी चीजें अवेलेबल हो जाएंगी धीरे धीरे विद टाइम, तो आप प्रैक्टिस करो, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो। इस सेक्शन में पढ़ाई करके, करके आप ये एप्टीट्यूड डेवलप नहीं कर सकते, इसमें प्रैक्टिस नहीं आएगा, ठीक। मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स और प्रैक्टिसेस के लिए आप यूट्यूब और गूगल का सहारा लोगे। जो टॉपिक्स हैं उनको सेलेक्टिवली यूट्यूब से समझो और गूगल से समझो और थोड़े-थोड़े अपने शॉर्ट शॉर्ट नोट्स बनाओ एमसीक्यू लेवल के। ये सोचो कि एमसीक्यू में क्या-क्या चीजें पूछी जा सकती है। बाकी आप जब टेक्स्ट बुक पे क्वेश्चंस लगाओगे या कोई भी आपका टेस्ट प्रोवाइडर उसमें जब क्वेश्चंस लगाओगे, थोड़े-थोड़े आपको चीजें समझ में आने लगेंगी कि डिमांड क्या हो सकता है क्वेश्चन का, ठीक है, एंटिसिपेट करना होगा हमें, ठीक है। तो नेशनल ज्योग्राफी पे आ जाते हैं। इसमें जो आपका UPSC का सोर्स है, UPSC वाले बंदों के लिए ये मोर देन इनफ है, लेकिन अगर आप ये वाले कैटेगरी में नहीं आते, नॉन UPSC हो, तो अपने लूसेंट को पढ़ो अच्छे से, टॉपिक वाइज पढ़ना है, ठीक है, सिलेक्टिव होकर पढ़ना है। बाकी मैं डिटेल स्ट्रेटजी में इसकी बात कर दूंगा, ठीक। साथ में Ghatnachakra आपका बैकबोन यहाँ पे रहेगा ही, तो Ghatnachakra तो है ही, ठीक है, तो Ghatnachakra को यहाँ पे अच्छे से फॉलो करना है, ठीक। बाकी CSIR के SO और ASO वाले वीडियोस हैं, अभी एंड स्क्रीन पे आ रहे होंगे, उनको अच्छे से फॉलो कर सकते हो। बहुत सारा दूसरा मैंने गाइडेंस रिलेटेड वीडियोस बनाया है। अगर आप चाहते हो कि मैं एक डिटेल वीडियो आपको स्ट्रैटेजी के ऊपर दूं तो कमेंट जरूर करना, ठीक है, कमेंट में मैं बताऊंगा। आगे वीडियो मुझे शॉर्ट रखना था इसलिए मैं चीजें जल्दी जल्दी आगे किया हूँ। कहीं पे भी आपको डाउट लगता है कि हाँ इस सोर्स को थोड़ा डिटेल में आप एक्सप्लेन कर दो, तो प्लीज कमेंट में पूछना। मैं कोशिश करता हूँ कि लगभग सारे कमेंट्स का मैं रिप्लाई देता हूँ, ठीक है। तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि लास्ट में अगर आपको किसी में प्रॉब्लम रह गया तो आप प्लीज कमेंट करो, मैं उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। और डिटेल स्ट्रैटेजी के ऊपर वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट करो। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हो सके तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करना। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।